नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप अपने बच्चों को धूप में नहीं लेकर के जाते हैं, बिल्कुल भी बच्चों को सनलाइट नहीं दिखाते हैं, तो इसकी वजह से आपके बच्चों को क्या-क्या परेशानियां हो सकती हैं, उनके शरीर में क्या-क्या दिक्कतें आ सकती हैं, वही हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप अपने बच्चों को धूप में नहीं लेकर के जाते हैं तो इसके वजह से आपके बच्चों में जो है जो vitamin D होता है उसमें बहुत ही ज़्यादा कमी आ सकती है, जिसके वजह से आपके बच्चों के पैरों में टेढ़ापन, उनकी हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं, साथ साथ बच्चों की बॉडी में जो कैल्शियम बनाने की जो कैपेसिटी होती है वो ख़त्म हो जाती है, वो कम हो जाती है। क्योंकि जब तक आपके बच्चे को vitamin D मिलेगा तब तक आपके बच्चे का जो शरीर है वो कैल्शियम भी बनाएगा, जिसकी वजह से आपके बच्चे की जो शरीर की ग्रोथ है वो अच्छी होगी। लेकिन अगर आपके बच्चे के शरीर में vitamin D की कमी आ जाती है तो आपके जो बच्चे की जो हड्डियां हैं, जो बोन्स हैं, जो कि कमजोरी आ जाती है, आपके बच्चों के पैरों में बो लेग की प्रॉब्लम्स वगैरह, ये सारी प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट हो जाती हैं। तो अगर आप अपने बच्चों को धूप में नहीं ले जाते हैं तो आप प्लीज़ अपने बच्चों को धूप में ज़रूर लेके जाएं, जिसके वजह से आपके बच्चे के शरीर में जो vitamin D की कमी है वो पूरी हो सके और आपके बच्चे को जो vitamin D की कमी से होने वाली बीमारियां हैं वो बिल्कुल भी ना लग सकें। तो ये तो बात हो गई कि vitamin D की कमी से होने वाली बीमारियां जो जो आपके बच्चों में हो सकती हैं। इसके अलावा आप इसको पता कैसे कर सकते हैं कि आपके बच्चे के शरीर में vitamin D कम है या नहीं। तो देखिए जो vitamin D होता है वो मोस्टली हाईएस्ट अगर देखा जाए तो ढाई सौ तक होता है और जो लोएस्ट होता है वो आपका बच्चे के अंदर जो है हंड्रेड तक होना चाहिए। हंड्रेड से थोड़ा बहुत नीचे भी होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मीन्स हंड्रेड के आसपास होगा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हंड्रेड से ज़्यादा नीचे जा रहा है, फिफ्टी, फोर्टी, थर्टी इतना हो रहा है, तो आपके बच्चे में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है उसकी हड्डियों में, बच्चों के पैरों की हड्डियों में, जिसकी वजह से बच्चों को चलने तक में भी प्रॉब्लम आ सकती है। आपका बच्चा इवन लंगड़ा के चलने लगता है। इसका पता कैसे करेंगे? तो देखिए, अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा जो है ज़्यादा देर चल नहीं पाता है, बेबी के जो पैर हैं वो कपने लगते हैं, या बच्चों के जो पैरों में टेढ़ापन आ रहा है, बो लेग दिख रहे हैं आपको, या नी लेग दिख रहे हैं, या बच्चा चलता है तो थोड़ा लंगड़ा के चलता है, या बच्चा जल्दी थक जाता है, वो जल्दी पनप नहीं रहा है, तो आप अपने डॉक्टर से एक बार अपने बच्चे का जो vitamin D का लेवल होता है उसको ज़रूर चेक कराएं। हो सकता है आपके बच्चे में vitamin D इतना कम हो गया हो जिसकी वजह से आपके बच्चे के शरीर में जो ग्रोथ है वो भी अच्छे से नहीं हो पा रही है और बच्चों की हड्डियों में भी कमजोरी आ रही है। तो इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ये आप डॉक्टर के पास जाएंगे वो खुद ही आपको बता देंगे कि आपके बच्चों के में vitamin D की कमी है या नहीं, क्योंकि वो एक छोटा सा टेस्ट कराते हैं, ब्लड टेस्ट, जिसमें आपके बच्चे की विटामिन और कैल्शियम की जो कमी होती है वो निकल आती है।
उसके बाद आपको डॉक्टर्स कुछ दवाइयाँ सजेस्ट करेंगे जिसके बेस पे आपके बच्चे की जो vitamin D की कमी है वो पूरी हो जाती है। अब बात कर लेते हैं कि आप अगर नहीं जाना चाहते, आपके बच्चे के शरीर में थोड़ी बहुत कमी है, आपको दिख रही है, आप उसको पूरा करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ कि आप अपने बच्चे को पर डे थर्टी मिनट्स की जो सनलाइट है उसको ज़रूर दिखाएं, धूप में बच्चे को ज़रूर ले जाएं। इसके अलावा आप अपने बच्चे को जो है मखाने खिलाइए, जो कि जिसमें vitamin D अच्छी खासी मात्रा में होता है। पनीर खिलाइए, चीज़ खिलाइए और साथ ही साथ में आप अपने बच्चे को ऑरेंज का जूस दीजिए, उसमें भी vitamin D होता है, विटामिन सी भी होता है लेकिन vitamin D भी होता है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने बच्चे को खाने में उनके ऐड कीजिए, जिसकी वजह से उसके बच्चे के शरीर में vitamin D की कमी पूरी हो सके। इसके अलावा कुछ सैसे भी आते हैं जो कि डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं। मैं आपको ऐसे नहीं कहूँगी कि आप कोई भी सैसे मैं आपको बताऊँ, सजेस्ट करूँ कि जो आपके बच्चे को सूट करता है वही डॉक्टर्स जो हैं वो आपको देंगे। तो मैं आपको यहाँ पे किसी दवाई को रिकमेंड नहीं करूँगी, लेकिन हाँ खाने में आप अपने बच्चों को जो मैंने चीज़ें बताई हैं वो दे सकते हैं। लेकिन अगर आप बच्चों को धूप में नहीं ले जाते हैं और आप सोचते हैं मेरे बच्चों में सारी प्रॉब्लम्स नहीं है, मुझे कोई ज़रूरत धूप दिखाने की, तो आप गलत सोच रहे हैं दोस्तों। अगर आपके बच्चों के पैरों में, हड्डियों में कोई कमी नहीं नज़र आ रही है तो प्लीज़ आप ऐसा मत सोचिए कि आपके बच्चे को धूप की ज़रूरत नहीं है। आप अपने बच्चे को 15 से 20 मिनट्स की पर डे धूप दिलाएंगे तो अगर आपका बच्चा कमज़ोर भी है, हेल्दी नहीं हो पा रहा है, उसको शरीर में मोटापन नहीं आ रहा है, तो सिर्फ आप जो है बच्चों को धूप दिलाइए। उससे क्या होगा, आपके बच्चे के शरीर में vitamin D बनेगा, जिसकी वजह से जो कैल्शियम है वो ऑटोमेटिकली बनेगा और बच्चे की जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी होगी। कैल्शियम के लिए आप ऊपर से जो है बच्चे को जो कैल्शियम की टैबलेट्स आती हैं वो भी दे सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप पूरे दिन भर में बच्चे को 4 से 5 गोलियाँ दे सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम बच्चे, बच्चे को नहीं होगी। साथ ही साथ में आपके बच्चों की हड्डियों को भी मजबूत करेगा और अगर आपके बच्चे के दांत भी निकलने वाले हैं तो उनमें भी ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है कि आपके बच्चे को कैसे देना है, कितना देना है, तो वो वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि आपके बच्चे की कोई भी एज हो, चाहे आपके बच्चे का भी न्यूबॉर्न बेबी हो, चाहे 6 मंथ का हो, चाहे 1 ईयर का हो, चाहे 2 year, 3 year, 4 year, 5 year, आपके बच्चे को धूप की बहुत ज़रूरत है। आप बच्चे को 50 से 20 मिनट की पर डे धूप ज़रूर दिलाएं। तो उम्मीद करती हूँ छोटा सा वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा दोस्तों, और आपको पसंद भी आया हो और आपको समझ में भी आया हो कि आप कि आपको करना क्या है। अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को SHARE ज़रूर कीजिएगा हमारे सभी पेरेंट्स के साथ में, जिससे सभी पेरेंट्स की हेल्प हो सके और उनके बेबीज़ भी हेल्दी हों। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।